दोस्तों कैसे हो? फाइनली मैं आ गई एक न्यू वीडियो के साथ। इसमें हम बात कर रहे हैं जिस वैकेंसी की वो बहुत ही खास है और ये वैकेंसी आई है सेंट्रल गवर्नमेंट से, यानी कि केंद्र सरकार से। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Agneepath yojana के बारे में और इसके लिए 8वीं पास, 10वीं पास, 12वीं पास व Diploma अप्लाई करेंगे। पूरे इंडिया से, आप चाहे भारत में कहीं भी रहते हो, आप इस वैकेंसी का फॉर्म भर सकते हो। दोस्तों Agneepath yojana में Indian Airforce की वैकेंसी की कंप्लीट डिटेल आ गए हैं, इसका डेट भी आ गया है, कब से कब तक इसका फॉर्म भरना है और संपूर्ण जानकारी भी आ गई है। लेकिन आपको इंडियन आर्मी और नेवी की वैकेंसी के details अभी नहीं आए हैं, कल परसों में आ जाएंगे तो मैं उस पर भी वीडियो बना दूंगा। दोस्तों इस वीडियो में आपको Indian Airforce Agneepath की कंप्लीट वैकेंसी details का पता चल जाएगा। आप पूरा इस वीडियो को देख लो, आपको कोई दूसरा वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चलिए हम चलते हैं अपने वेबसाइट पे और जानते हैं इसके कंप्लीट डिटेल। दोस्तों फाइनली मैं आ गए अपने वेबसाइट पे और आप देख सकते हैं यहाँ पे रिक्रूटिंग बॉडी है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस। Agneepath जो योजना है वो आपको मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने पारित किया है और यहाँ पे स्कीम का नाम है Indian air force Agneepath scheme. Application mode क्या है तो एप्लीकेशन मोड यहाँ पे ऑनलाइन है, मतलब है आपको इसका फॉर्म इनके ऑफिशियल वेबसाइट पे जाकर फिलअप करना होगा। पोस्ट का नाम क्या है तो पोस्ट का नाम है एयरफोर्स अग्निवीर और यहाँ पे टोटल वैकेंसी रहने वाली है 3500 के अप्रॉक्स। वैसे आपको साल भर में टोटल वैकेंसी आएगी 46,000, उसमें से 3500 यहाँ पे है। दोस्तों इसके लिए कौन अप्लाई कर सकते हैं तो ऑल इंडिया से कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं और इसके लिए केवल बॉयज़ ही अप्लाई कर सकते हैं, मेल कैंडिडेट ही अप्लाई कर सकते हैं, गर्ल्स अप्लाई नहीं कर सकती हैं। जॉब लोकेशन भी रहेगा पूरे भारत में। अगर हम बात करते हैं इसके पे स्केल सैलरी की तो सैलरी यहाँ पे आपको मिलती है पहले साल 30,000 रुपये पर मंथ की, दूसरे साल मिलती है 33,000 रुपये पर मंथ की, तीसरे साल मिलती है 36,500 रुपये पर मंथ की, वहीं चौथे साल मिलती है आपको 40,000 रुपये पर मंथ की। दोस्तों यहाँ पे आपको ट्रेनिंग का ड्यूरेशन जो होगा वो आपको 6 मंथ का ट्रेनिंग होगा सेलेक्ट होते हो आप तो। और यहाँ पे जॉब जो होगी वो आपको 4 साल की है, यही डिमेरिट है इसका। और यहाँ पे आपको 4 साल के जॉब के बाद ओनली 25% अप टू 25% कैंडिडेट्स को परमानेंटली रख लिया जाएगा फर्दर जॉब के लिए, बाकी 75% को निकाल दिया जाएगा। रिटायरमेंट में आपको क्या क्या बेनिफिट्स मिलती है मैं आपको वो बता देता हूँ। दोस्तों आफ्टर रिटायरमेंट यानी कि 4 साल के बाद आपको यहाँ पे 11.71 लाख का सेवा निधि पैकेज मिलता है। साथ ही आपको स्किल गेन सर्टिफिकेट भी मिलता है जो कि आपको आगे जॉब पाने में हेल्प करेगा। साथ ही आपको यहाँ पे 48 लाख का लाइफ इंश्योरेंस कवर मिलता है और आपको 25% मैंने बता दिया कि आपको आर्म फोर्सेस में जा सकते हैं।
दोस्तों अगर हम बात करते हैं इसके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की, तो मैं बता दूं आपको इंडियन आर्मी में 8वीं पास, 10वीं पास व 12वीं पास अप्लाई करेंगे। और इस एयरफोर्स की वैकेंसी में 12वीं साइंस वाले with physics, maths and English with minimum 50% marks वाले अप्लाई कर सकते हैं और आपको ओवरऑल 50% एग्रीगेट होना चाहिए। या फिर 12वीं पास अप्लाई करेंगे या फिर diploma in mechanical, electrical, electronics, automobile, computer science, instrumentation technology, information technology वाले अप्लाई कर सकते हैं। या फिर अगर आपने 2 साल का वोकेशनल कोर्स किया है with non vocational subject physics maths के साथ, तो भी आप अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों यहाँ पे सिलेक्शन बेस्ड है रिटन एग्जाम, PHT, PET पर और यहाँ पे आयु सीमा मानी गई है जनरल के लिए 17.5 से 23 साल, OBC के लिए 17.5 से 25 साल, वहीं आपको SC ST के लिए 17.5 से 28 साल। यहाँ पे एप्लीकेशन फीस है सारे कैंडिडेट्स के लिए 250 रुपये और यहाँ पे इसको स्कीम का अनाउंसमेंट का डेट है 14 जून और इस वैकेंसी का फॉर्म भरने का डेट जो है वो आपको है 24 जून से 5 जुलाई के बीच में। कल से आप इस वैकेंसी का फॉर्म भर सकते हो। फॉर्म भरना कैसे है तो सबसे पहले आप देख लो, यहाँ पे इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन का लिंक है, आपको इस पर क्लिक करके ये इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड करके पढ़ना होगा। इसको पढ़ लीजिएगा, इसमें आपको इस वैकेंसी के रिगार्डिंग सारे details मिल जाएंगे। और फॉर्म भरने के लिए आपको क्या करना है, आपको फिर से बैक जाना है हमारे वेबसाइट पे और देखो यहाँ पे इसका अप्लाई लिंक है, आपको इस लिंक पे क्लिक करके फॉर्म को भरना होगा कल से। आज आपको नहीं खुलेगा क्योंकि फॉर्म कल से भरना जाएगा। दोस्तों 8वीं 10वीं पास के लिए आर्मी में भर्ती है, जो कि मैं आपको कल परसों वीडियो बना दूंगा। दोस्तों अभी भी कोई सवाल है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा मोर जॉब अपडेट्स के लिए। इस वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।